उत्तराखंड में बारिश ने मचाई तबाही, पानी पानी हुए शहर। प्रदेश की सैकड़ों सड़कें हुई बंद, जनजीवन हुआ घरों में कैद। कहीं भरभराकर गिरे पहाड़ तो कहीं धाराशायी हुए पुल। उत्तराखंड में पिछले 48 घंटों से हो रही मूसलाधार बारिश से प्रदेश भर में जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। प्रदेश भर की दर्जनों नेशनल हाईवे सहित सैकड़ों ग्रामीण सड़कें बंद हो गई हैं, लिहाजा जिस वजह से लोगों का जीवन घरों में कैद हो गया है। दरअसल उत्तराखंड के नौ जिलों अल्मोड़ा, बागेश्वर, चंपावत, नैनीताल, पिथौरागढ़, ऊधमसिंह नगर, पौड़ी, चमोली और रुद्रप्रयाग में आज रविवार को भारी से अत्यंत भारी बारिश की चेतावनी दी है। सुबह से ही प्रदेश भर में भारी बारिश देखने को मिल रही है, जिसके चलते राज्य आपातकालीन परिचालन केंद्र ने सभी जिलाधिकारियों को अलर्ट मोड पर रखा है। केंद्र सरकार ने उच्च हिमालयी क्षेत्रों में पर्यटकों के आवागमन पर रोक लगाते हुए एडवाइजरी जारी की है। आपदा प्रबंधन आईआरएस प्रणाली के सभी अधिकारी और नोडल अधिकारियों को हाई अलर्ट मोड पर रखा है। एनएच, पीडब्ल्यूडी, पीएमजीएसवाई, एडीबी, बीआरओ और सीपीडब्ल्यूसी को मोटर मार्ग बंद होने पर तत्काल खोलने के निर्देश दिए हैं। सभी पटवारी, ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत अधिकारियों को अपने क्षेत्रों में बने रहने को कहा है। प्रदेश के सभी थाने, चौकियों को वायरलेस के साथ हाई अलर्ट मोड पर रखा है। साथ ही अधिकारियों, कर्मचारियों को सख्त निर्देश हैं कि वह अपने मोबाइल स्विच ऑफ न करें। प्रदेश में रविवार को भूस्खलन के चलते नेशनल, स्टेट और सैकड़ों ग्रामीण मार्ग बंद हुए हैं। कई जगहों पर लोगों को मार्ग खुलने के लिए घंटों इंतजार करना पड़ा। प्रदेश में भारी बारिश से पुलों पर भी असर पड़ा है। रामनगर से अल्मोड़ा मोहान को जोड़ने वाला पुल शनिवार को भरभरा कर गिर गया। इधर हल्द्वानी देहरादून स्टेट हाईवे चकलुआ के पास बने पुल को भारी बारिश से खतरा हुआ है। पानी के तेज बहाव के कारण पुल के दोनों पिलर क्षतिग्रस्त हो गए हैं। पिथौरागढ़ के दारमा घाटी के माइग्रेशन ग्राम बोन को जोड़ने वाला पुल बारिश की भेंट चढ़ गया है। चीन सीमा को जोड़ने वाला कैलाश मार्ग पर भी स्थित बैली ब्रिज भी खतरे की जद में है। हल्द्वानी में गौला, नंदौर और कोसी नदियां उफान पर हैं। काली और शारदा नदियां खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। हल्द्वानी में रक्सिया नाले के उफान पर दो बाइक सवार आज सुबह बाल बाल बचे, लिहाजा उनकी मोटरसाइकिल पानी के तेज बहाव में बह गई। इसके साथ ही हल्द्वानी के कई इलाकों में जलभराव की स्थिति देखने को मिल रही है। गढ़वाल मंडल में भी भारी बारिश देखने को मिल रही है। गंगा, अलकनंदा और मंदाकिनी नदियां भारी बारिश से खतरे के निशान पर बह रही हैं। प्रशासन ने अगस्त्य मुनि और रुद्रप्रयाग में अलर्ट जारी कर दिया है। चमोली में भी अलकनंदा, पिंडर, धौली गंगा, नंदाकिनी नदी उफान पर बह रही हैं। ऋषिकेश और हरिद्वार में गंगा भी खतरे के निशान पर है। राज्य आपातकालीन परिचालन केंद्र ने अलर्ट जारी करते हुए अतिरिक्त सतर्कता बरतने को कहा है। मुख्यमंत्री pushkar singh dhami भी खुद पूरी तरह से मॉनिटरिंग कर रहे हैं। दोस्तों, अगर आपके पास भी आपदा से जुड़ी कोई भी वीडियोज और तस्वीरें हैं तो आप हमें फ्लैश में चल रही मेल आईडी या फिर व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं।